Hi guys, my name is Mahendra and welcome back to E Planet. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक पोइट्री की जिसका नाम है थिंकिंग, और इस पोइट्री का एक दूसरा टाइटल है the man who thinks he can, और जिसे लिखा गया था Walter D Wintle के द्वारा। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की इस पोइट्री को। If you think you are beaten, अगर आप ऐसा सोचते हो कि आपको तंग किया जा रहा है, you are, तो आप तंग हुए हो। If you think you dare not, अगर आप ऐसा सोचते हो कि आप हिम्मत नहीं कर सकते किसी चीज़ के लिए, you don't, तो नहीं करते हो। If you like to win, अगर आपको जीतना पसंद है, but you think you can't, लेकिन तुम सोचते हो कि तुम नहीं जीत सकते, it is almost certain you won't, तो ये लगभग तय है कि आप कभी नहीं करोगे। If you think you will lose, you are lost for out of the world we find. अगर आप सोचते हो कि तुम हार जाओगे तो आप बाहरी दुनिया के लिए पहले से ही हार चुके हो। Success begins with a fellow's will. कामयाबी शुरू होती है एक व्यक्ति की इच्छा से। It's all in the state of mind, और यह सब बातें माइंड की स्टेट है। If you think you are outclassed, you are. अगर आप ऐसा सोचते हो कि आपको छोड़कर कोई आगे चले गया है, आपसे आगे चले गया है, आप पीछे रह गए हैं, तो आप रह गए हो। You got to think high to rise. आपको ऊंची सोच रखनी पड़ेगी ऊंची उड़ान के लिए। You got to be sure of yourself before you can ever win a prize. आपको आपकी मंजिल मिलने से पहले खुद पर भरोसा करना पड़ेगा, तभी आप कुछ अच्छा अचीव कर सकते हो, कुछ कामयाबी पा सकते हो। आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आप करना क्या चाहते हो, तभी आपको मंजिल मिलेगी। Life's battles don't always go to the stronger और फास्टर मैन। ज़िंदगी की लड़ाइयाँ हमेशा एक ताकतवर या फिर तेज इन इंसानों के हाथों में ही नहीं होती। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ यही लोग जीतें। But soon or late the man who wins is the man who thinks he can. लेकिन जल्दी या देर से जीतता सिर्फ वही इंसान है जो यह सोच रखता है कि वह कर सकता है। So guys, thanks for watching this video. I hope कि आप इस वीडियो से बहुत कुछ सीखे होंगे। मैं भी इस वीडियो से पर्सनली बहुत कुछ सीखा हूँ, और मैं आप लोगों से चाहता हूँ कि आप इस पोइट्री को सुनने के बाद इसके बारे में ज़रूर सोचें। धन्यवाद।